नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Patanjali classes Rajasthan YouTube channel में। और आज हम करेंगे एक वायरल क्वेश्चन को हल। और क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है कि एक महिला ने दुकानदार से दो सौ रुपये का सामान खरीदा और 2000 का नोट दिया। दुकानदार के पास खुले ना होने से पड़ोसी से 2000 के खुले लाकर 2000 रुपये गले में डाले और अट्ठारह सौ रुपये महिला को दे दिए। कुछ देर बाद पड़ोसी दुकानदार वापिस आया, नोट को नकली बताकर दो हज़ार रुपये का नोट दुकानदार से ले गया, मतलब असली नोट। जरा बताइए दुकानदार कितना नुकसान हुआ। देखिए इसका सॉल्यूशन बहुत ही सिंपल है, बहुत इजी है, तो मेरे साथ देखते रहिए और सॉल्व करते रहिए इससे साथ के साथ में। देखिए क्वेश्चन क्या कहता है कि एक महिला थी, ये कोई महिला थी, ठीक है, और ये कोई दुकानदार था। आ गई बात समझ में। इस दुकानदार के पास क्या था, दो सौ रुपये का सामान रखा हुआ था, ठीक है ना। ये कोई सामान है जो कितने का है, दो सौ रुपये का है। आ गई बात समझ में। ये कोई तीसरा दुकानदार है। ये महिला आई किस दुकानदार के पास, इस दुकानदार के पास कि भैया मुझे आप दो सौ रुपये का सामान दे दीजिए, मैं आपको दो हज़ार का नोट देती हूँ। ये दुकानदार चला कि बहन जी मेरे पास तो खुले हैं नहीं, मैं पास की दुकान से लेकर आता हूँ। तो ये गया दूसरे दुकानदार के पास। इस दुकानदार से इसने क्या किया, दो हज़ार रुपये का नोट दिया और बोला कि भैया मुझे दो हज़ार के खुले दे दीजिए, मुझे सामान देना है। ये दो हज़ार के क्या किया इसने, सौ सौ के नोट दिए। ऐसे सॉल्व करो कि सौ सौ के नोट दिए। आ गई बात समझ में। सौ सौ के कितने नोट दिए, बीस नोट दिए। यहाँ तक मेरी बात क्लियर आ गई होगी समझ में। जैसे ही ये क्या किया, बीस नोट लेकर गया तो दो नोट अर्थात दो सौ रुपये तो इसने क्या रखे, नगद अपने सामान के अपने पास रखे और अट्ठारह सौ रुपये इस महिला को दे दिए। आ गई बात समझ में, ठीक है। अट्ठारह सौ रुपये देने के बाद में अब ये दुकानदार आता है और बोलता है कि मेरे को तो तूने चूना लगा दिया, मुझे दे दिया तूने दो हज़ार का नकली नोट, तो मेरे को तो चाहिए असली नोट। ये बोला कि चल कोई बात नहीं भाई, मेरे पास से तू ऐसा कर दो हज़ार के नोट ले जा, यही मैं कर सकता हूँ क्योंकि महिला तो मुझे चूना लगा गई। क्या किया ये दुकानदार दो सौ रुपये लेकर, ये तो इसका तो रामायण खत्म हो गई। अब दिमाग टेंशन में आ गया इसका कि मुझे नुकसान हो गया। अब कुछ बता रहे हैं कि बाईस सौ का नुकसान होगा, कुछ बता रहे हैं चार हजार का नुकसान होगा। अरे एक बात बताओ मुझे, दो सौ रुपये गले में रख लिए, ठीक है, और दो सौ रुपये गले में रखे कि नहीं रखे, रखे थे, और दो सौ का क्या कर दिया उसने, सामान दे दिया। दो सौ का क्या कर दिया उसने, सामान दे दिया। लेकिन एक चीज आपको नोटिस करनी है कि ये दो सौ रुपये ओरिजिनल पैसे, जो असली पैसे थे उसमें से रखे हुए थे, ठीक है ना, आ गई मेरी बात समझ में। तो दो सौ रुपये का सामान इन दो सौ ओरिजिनल से क्या हो जाएगा, बैलेंस हो जाएगा। अरे बैलेंस हुआ कि नहीं हुआ? लेकिन हाँ नुकसान तो हुआ, क्योंकि असली वाले नोट में से 200 रखे थे, इसके 200 ये वसूल नहीं हुए, ठीक है ना। सिर्फ बैलेंसिंग की बात कर रहा हूं। साथ के साथ में अट्ठारह सौ रुपये और दे दिए, तो मतलब अट्ठारह सौ रुपये भी लग गए और दो सौ रुपये का सामान भी चला गया, ठीक है ना। इस वजह से इसे कितने का नुकसान हुआ है? दो हजार रुपये का नुकसान हुआ है। मेरी बात समझ में आ गई होगी आपको, उम्मीद कर रहा हूं आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि दो हजार कैसे हुआ। भाई एक बात बताओ मुझे, एक बार पुनः समझा देता हूं। दो सौ रुपये गले में रख लिए, अट्ठारह सौ रुपये उस अगली महिला को दे दिए, साथ में दो हजार का क्या कर दिया उसने, सामान भी दे दिया। आगे मेरी बात समझ में। लेकिन अब जो बाईस सौ बता रहे हैं उनके लिए मैं बता दूं कि बाईस सौ कतई नहीं होगा इसका आंसर, ठीक है, और ना ही अट्ठारह सौ होगा, क्योंकि दो सौ रुपए का सामान गया है और वो सामान उस खुद के पास से गया है। मतलब कहने का कि फर्स्ट वाले व्यक्ति के पास रुपए थे बाईस सौ, एक तरीके से ये कह सकते हैं हम बाईस सौ रुपए थे, लेकिन ये दो सौ रुपए है ना, दो सौ रुपए, ये दो सौ रुपए इस गले में से जब लेकर आया था ना दो हजार का नोट, जब इसने दो सौ रुपए रख लिए थे, आगे मेरी बात समझ में, इस वजह से इसको नुकसान कितने का हुआ है, दो हजार का नुकसान हुआ है। उम्मीद करता हूं आपको ये बात समझ में आ गई होगी। और यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद, थैंक यू सो मच. और यदि अभी भी आपको ये सवाल समझ में नहीं आ रहा हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर कमेंट करें, मैं वहां भी आपको समझाने की पूरी कोशिश करूंगा। धन्यवाद, थैंक यू सो मच.